Hello dosto, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप व्हाट्सएप की वॉइस कॉल या वीडियो कॉल को कैसे बंद कर सकते हैं, डिसेबल कर सकते हैं बिना किसी ऐप के। जी हाँ दोस्तों, कई बार क्या होता है, हम अपने मोबाइल में अपना कुछ इंपॉर्टेंट काम करते हैं और कोई ना कोई हमें व्हाट्सएप पर कॉल करके परेशान करता है, या फिर हम अपने मोबाइल में गेमिंग करते हैं, उस दरमियान भी कई सारे लोग हमें व्हाट्सएप पर कॉल करते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। तो अगर आप चाहते हैं व्हाट्सएप पर कोई भी बंदा आपको कॉल ना कर पाए, चाहे फिर वॉइस कॉल हो या फिर वीडियो कॉल, तो ऐसी सेटिंग आप व्हाट्सएप में कर सकते हैं बिना किसी ऐप के। तो ये सेटिंग सीखने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। इसके बाद आपको एक कमेंट कर देना है, नाइस वीडियो, एक कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताऊंगा व्हाट्सएप कॉल बंद करने के लिए। जो भी तरीका आपको आसान लगे आप उसे यूज कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढ लेना है, ऐप मैनेजमेंट। आप देख सकते हैं आपके फ़ोन में सिर्फ ऐप्स भी हो सकता है, तो आपको यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट वाली सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पर आपको ऐप लिस्ट वाली सेटिंग को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आपको व्हाट्सएप को ढूंढ लेना है और व्हाट्सएप को आपको इस तरह से ओपन कर लेना है। ठीक है, अगर आपको ये सेटिंग इस तरह से नहीं मिल रही है तो आप यहाँ पर एक ट्रिक और लगा सकते हैं। आपको व्हाट्सएप पर एक सेकंड के लिए दबाना है तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप इन्फो। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐप इन्फो पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है, तो यही वाली सेटिंग आ जाएगी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एक सेटिंग आपको मिलेगी डेटा यूजेस डिटेल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको देख लेना है आप क्या यूज करते हैं, वाईफाई या मोबाइल डेटा, जो भी आप यूज करते हैं। तो यहाँ से यहाँ पर आपको डिसेबल मोबाइल डेटा इस तरह से सेटिंग को ऑन कर लेना है। अगर वाईफाई भी यूज करते हैं तो यहाँ पर डिसेबल वाईफाई इस सेटिंग को भी ऑन कर लेना है। अब ये सेटिंग जैसी दोस्तों आप ऑन कर देंगे तो आप क्या होगा, आपके व्हाट्सएप में इंटरनेट काम नहीं करेगा। अब अगर आपको व्हाट्सएप पर कोई भी कॉल करेगा तो आपको कॉल नहीं आएगा। जी हाँ दोस्तों, आप आसानी से अपना इंपॉर्टेंट काम कर सकते हैं। अगर आप गेमिंग कर रहे हैं तो गेमिंग भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर आपको कोई भी कॉल करके परेशान नहीं करेगा, चाहे वॉइस कॉल हो चाहे वीडियो कॉल हो। और इस तरह से कोई भी आपको मैसेज नहीं कर पाएगा, यानी व्हाट्सएप पर इंटरनेट ब्लॉक हो चुका है। अब ना ही व्हाट्सएप पर कोई मैसेज आएगा, ना ही आप मैसेज कर पाएंगे, ना ही आपको कोई कॉल करके परेशान करेगा। तो ये थी हमारी पहली ट्रिक, इसकी मदद से आप आसानी से व्हाट्सएप कॉल को डिसेबल कर सकते हैं। ठीक है, अब दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूं। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि अगर आपको इसे अनब्लॉक करना है तो यहां पर आपको क्या करना है, वापस से आपको आ जाना है यहाँ पर मोबाइल डेटा यूजेस में और यहाँ पर ये दोनों ही सेटिंग को ऑफ कर देना है। तो अब दोस्तों व्हाट्सएप पर आपको मैसेज भी आएंगे और कोई कॉल करेगा तो कॉल भी आएगा। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरे तरीके की। तो दूसरा तरीका भी यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं।
आपको व्हाट्सएप पर इंटरनेट को ब्लॉक नहीं करना है, व्हाट्सएप पर इंटरनेट ऑन रहेगा लेकिन आपको किसी का कॉल नहीं आएगा। ठीक है, कॉल आएगा लेकिन आपको डिस्टर्ब नहीं होगा, यहाँ पर आपको कहीं भी नोटिफिकेशन दिखाई नहीं देगा और रिंगटोन भी नहीं बजेगा। ये कैसे होगा, इसके लिए आपको व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग्स में आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशंस में आ जाना है, नीचे आना है आपको यहाँ पर कॉल वाले सेक्शन में आपको यहाँ पर रिंगटोन वाली सेटिंग पर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन वाली सेटिंग पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जो व्हाट्सएप की कॉल है उसकी रिंगटोन यहाँ पर डिफॉल्ट सेट होगी, तो आपको इसे नॉन पर सेट कर देना है। ठीक है, इतना सेट करने के बाद नीचे वाइब्रेट, आपको यहाँ पर वाइब्रेट को भी ऑफ कर देना है। ठीक है, इतना काम करने के बाद आपको क्या करना है, बैक आ जाना है और व्हाट्सएप पर एक सेकंड के लिए दबाना है और वापस से आपको ऐप इन्फो में जाना है। ऐप इन्फो में जाने के बाद आपको मैनेज नोटिफिकेशन में जाना है और यहाँ पर आपको व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन को ऑफ कर देना है। इतना करने के बाद दोस्तों क्या होगा, अब आपको व्हाट्सएप पर कोई भी कॉल करेगा तो कॉल आपको दिखाई नहीं देगा, ना ही आपका मोबाइल वाइब्रेट करेगा, ना ही आपको कोई नोटिफिकेशन टोन सुनाई देगा, ना ही रिंगटोन बजेगी, आपको किसी भी तरह का कोई डिस्टर्ब नहीं होगा। अगर आप व्हाट्सएप को ओपन करेंगे तो आपको ऊपर के साइड में कॉल दिखाई देगी और सभी के मैसेज दिखाई देंगे। इस तरह से दोस्तों ये दोनों ही तरीके की मदद से आप व्हाट्सएप पर इनकमिंग कॉल, आउटगोइंग कॉल को ब्लॉक कर सकते हैं, चाहे फिर वो वॉइस कॉल हो चाहे वो वीडियो कॉल हो। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर देना, वीडियो को शेयर कर दो व्हाट्सएप फेसबुक पर। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.